गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम करेंगे एवियस में क्वेश्चन अंसर और बुक एक्सरसाइज ओफ लेशन नंबर नाइन सेलिब्रेटिंग फेस्टिवल्स फिर्स्ट ओफ और यू विल सी पेज नंबर फॉर्टिवन एक्टिविटी ताइम मिस हमें यहाँ पर फेस्टिवल्स की कुछ पिक्स दी गई हैं तो हमें इनको रिकोगनाईज करना है कि कौन से फेस्टिवल पर हम कौन सी डिश बनाते हैं देखिए सबसे पहले यहाँ पर दिवाली की दी गई हैं तो दिवाली पर हम क्या खाते हैं मिठाईयां ठीक है तो हम यहाँ पर लिखेंगे sweets next है Ead Ead की यहाँ पर देखी picture दी गई है मदर से की picture दी गई है मौस्कु की तो हम Ead वाले दिन क्या बनाते हैं सेवाईया तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेवाईया next है देखी Christmas tree है तो Christmas tree कब बनाते हैं 25 December को ठीक है Christmas वाले दिन Christmas day होता है जिस दिन तो Christmas day पर हम लोग क्या खाना पसंद करते हैं cake next है हमारा page number 43 यहाँ पर देखिए activity time में color the national flag correctly write the meaning of each color in the space given celebration यहाँ पर देखिए flag दिया गया है और flag में यहाँ पर हमें तीन color करने है सैफ्रन white and green ठीक है और आप क्या करोगे सैफ्रन का यहाँ पर आप meaning लिखोगे कि सैफ्रन color क्यों यूज करते हैं हम अपने फ्लैग में वाइट कलर किस चीज के लिए यूज करते हैं और गृन कलर किस चीज के लिए यहां पर हम यूज करते हैं आगे देखिए, एज नमबर 44, exercise time, fill in the blanks, फर्स्ट है हमारा गुजिया, गुजिया is a special dish of holy, गुजिया कब बनाई जाती है, holy पर, डैश is the birthday of Lord Jesus Christ, तो कब होता है birthday Lord Jesus Christ का Christmas वाले दिन, आगे देखिए, people worship goddess, लक्ष्मी ओन दिवाली, दिवाली पर कौन सी देवी की पूजा होती है, लक्ष्मी देवी की, आगे देखिए, question answers, name the festival celebrated by Sikhs, जो Sikh होते हैं वो कौन सा festival मनाते हैं, गुरपूरब, गुरपूरब celebrated by Sikhs, second question है, who is worshipped on Pongal, Pongal पर किस की पूजा की जाती है, rain god, sun god, and cattle are worshipped on Pongal, ठीक है, आगे देखिए, Whose effigies is burnt on दोशहरा, दोशहरे पर किस के पुतले जलाए जाते हैं, रावना, कुमकर्णा, and मेगना, इन तीनों के पुतले दोशहरे वाले दिन जलाए जाते हैं, आगे देखिए, match the following, First है Independence Day, कब मनाया जाता है, 15 August, First का क्या अंसर आएगा, D, Second इस गांधी जी अंती, गांधी जी अंती कब सेलिब्रेट की जाती है, 2nd October, तो 2nd कांधी जी आएगा, C, Christmas, 25 December, 3rd कांधी आएगा, A, Republic Day, 26 January, तो 4th कांधी आएगा, B, Next है हमारा, page number 45, project work, paste the picture of three festivals that are not given in the book, Write one reason of their celebration, means, आपको यहाँ पर 3 pictures paste करनी है, जो कि इस book में नहीं दी गई है, आप खुद से कोई festival की हाँ पर picture लगाओगे, और नीचे reason लिखोगे उसका, कि यह festival क्यों मनाया जाता है, और उन festivals के name भी लिखोगे, आगे देखिए, यह आप लोग खुद से करोगे, यह homework है, आप लोगों का activity है, आप लोगों के लिए, आगे देखिए, Do and learn, name the festival related to these pictures, देखिए क्या दिया गया है प्लेट में, गुजिया, गुजिया की तस्वीर है, तो आप बताओगे की गुजिया कौन से festival पर खाए जाती है, आगे देखिए candles है, candles हम कौन से festival पर जलाते हैं, next है cake, केक हम कौन से festival पर खाते हैं, आगे है सेवईया, आगे है लंगर और पुतले दिये गए हैं, ठीक है, तो यह हमारे पास यहाँ पर, जो है, six festivals की पिक्स दी गई हैं, तो इनके coding आप नीचे फिल करोगे, कि कौन सा festival से क्या चीज़ रिलेट करती है, और इनके festivals के name लिख साथिन, question and answer and book exercise complete होती है, have a good day story.